तो हलो नमस्ते अस्तार कुछ सेकाल केम छोग नना बिग बॉस अभी नहीं शुरू हो रहा है पीवी वाला बिग बॉस ये जिन्दगी का बिग बॉस शुरू हो गया है सब घर में बैठे हैं लेकिन कुछ लोग हैं जो के उलंगन कर रहे हैं अब हाली में मैं हापर आया दो दिन की चुट्टी के लिए और चुट्टी हो गई मेरी नहीं हम सब की ये करोना कोविड नाइटीन ने सब की चुट्टी कर दी पहले ऐसा रगा कि फ्लू है खतम हो जाएगा घर चले जाएंगे फिर ये लॉक डाउन हुआ जब ये लॉक डाउन हुआ तो मामला बड़ा गंबीर बड़ा सीरिस हो गया है क्योंकि यहां पर पुरा खांदान है पुरा परिवार है हमारी अम्मी है हमारी दो बहने हैं उनके बच्चे हैं और कुछ काम रिलेटिड लोग आये थे जो के अब जाके इस करोना वायरिस कोविड नाइटीन के अंदर दोस्त बन गए तो यहां पर हमने एक रूल बनाया कि यहां पर जो है वो यहीं पर रहेगा और बाहर का कोई नहीं आएगा और अंदर से कोई बाहर नहीं जाएगा तो लेकिन राशन के लिए जाना पड़ता है अब हमने कुछ वेजिटिबल्स के लिए हमारे बहुती अजीज करीवी दोस्त को पास में पांचे किलमेटर दूर एक गाउं में बेजा राशन करीने के लिए तो आजकल पुलीस का बहुत ज्यादा पहरा है जो के बहुत अच तो वो गए उनको पुलीस ने रोका तो इन्होंने क्या किया कि पुलीस वाले से बात करते हुए उन्होंने अपना मास निकाल लिया तो पुलीस वालने कहा हम से कि ये मास पेनो दूर टो और ये मास पेनो तो उनको समझ में आ गया कि जो नहीं करना था उन्होंने किया आप को मना किया गया था करने के लिए वो ही आपने किया और रहाइधी बेवगूफी की चीज़ की टाब दिमाघ से निकल गया है सोचा के बात कर रहा हूं तो मूझ दिखा के बात करूँ जो कि नहीं करना चाहिए था उस वक्त अब जिसको ये बात समझ में नहीं आ रही कि इस को मैं कहां लेके जा रहा हूँ वो मेरी बात गोर से सुनें किसी भी बीमारी में रिजल्ट पॉजिटिव होना बहुत दुक्रदायक बात है और स्पेशली उस बीमारी का जिसका कोई लाज नहीं है लेकिन किसी पॉजिटिव पेशिंट के दिमाग में एक नेगेटिव थाट आ जाना एक उसका सियम खो देना, होब खो देना तो उससे बुरी बात है और जो पॉजिटिव टेस्टिव पेशिंट है, उसका दुख ना समझना वो एंटी हुमन, एंटी इंसानियत है जो पॉजिटिव टेस्टिव पेशिंट है, उसके बात ये समझ में आ जाती है कि हमने एतियात नहीं रखा, गल्दी हमसे हो गई और जो नेगिटिव है और एतियात नहीं रख रहे हैं वो जल्द पॉजिटिव हो जाएंगे ये गैरिंटी है और फिर अपने पूरे खांदान को ये बिमारी दे देंगे खांदान से महले को, महले से शहर को, शहर से पुरे हंदुस्तान को क्या कहा है गवर्मेंट ने, के बाहर मत जाओ, सोशिल कैदरिंज ना करो ये ही खाया ना, दोस्त यारों से ना मिलो, आइसोलेशन में रहो, घर में रहो, परिवार के साथ रहो परिवार के साथ बग गुजारो, इस सब किस के लिए, उनके लिए, नहीं, हम सब के लिए नमास पढ़ना है घर पे पड़ो, बुझा पाट करनी घर पे करो, बच्वर में ये सीखा था कि भगवान हमारे अंदर है तो अगर भगवान के घर जाना, अल्ला के घर जाना है, परिवार के साथ जाना है तो निकलो भाग, मनना तो एक दिन सब को है, लेगिन क्या कोई मनना चाता है यह यहां पर आके यह बात चेंज कैसे हुई इंडिया के आवाम को इंडिया के आबादी को कम करना चाते हो starting with your own family तुम्हारे बच्चे तुम्हारे माता पिता तुम्हारे बुज़र्ग जिन्होंने तुम्हें पाल पोस्के बड़ा किया है उनके साथ चुरुआत करोगे अब आब बताओ पुलीस का साथ देना गवर्मिन्ट का साथ देना डॉक्टर्स का साथ देना जो लोग बैंकों में काम करते हैं उनका साथ देना या नहीं अब वो लोग इस बात का जवाब दो जो के गवर्मेंट की बात नहीं सुन रहे कि वो सही है गलत है करेक्ट है रॉंग है नेगिटिव सोच रहे है या पॉजिटिव सोच रहे है अगर आपके आक्शन सही होते तो ये लोग डाउन अभी तक के खतम हो गया होता और करोना वाइरिस भी अगर आप ऐसे बाहर नहीं निकलते है ग्रूप्स में दोस्तियारों के साथ तो पुलीस वाले आपके पुठ्टों पर डंडा नहीं मारती है आपको क्या लग रहा है इसमें के पुलीस वालों को मजा रहा है किसने रोका आपको राशन लेने में जाओ ना किसने रोका है खाने पीने का सवा लेने जाओ घर तुरंत आजाओ पास में जाओ किसने रोका है मास पहनो, क्लवस पहनो अकेले जाओ गवर्मिन्ट ने ये वादा किया है कि राशन पानी सब को मिलेगा आपको क्या लगता है कि पुलीस वाले डॉक्टर्स नर्सिस जो बैंक में काम कर रहे हैं उनको करोना वाइरस नहीं होगा, उनके परिवार को नहीं होगा लेकिन उनको देखो, फिर भी वो 18-18 गंटे काम कर रहे हैं किसके लिए काम कर रहे हैं? आपके लिए काम कर रहे हैं और वो भी आपको रोखने के लिए नहीं, करोना वाइरस को फैलने से रोखने के लिए कर रहे हैं क्योंकि ये बिमारी उंच नीच जातपात अमीर गरीब छोटा बड़ा कम उमर हम उमर बड़ी उमर कुछ नहीं देखती आप ये पुलीस वालों की ड्यूटी है वो निभा रहें और आपकी ड्यूटी सिर्फ इतनी है कि आप घर पे बैठें और वो भी आप नहीं निभा रहें मैं कुछ ऐसे लोगों जानता हूं जो घर के बार कभी नहींनी निकलते थे जब से जिम बोला गया है कि घर से बार मत निकलो उन्ह Tumbforcement शूरू करती है अब जो डॉक्टर अपनी जान को खत्रे में डाल रहें पलीस वाले अपनी जान को खत्रे में डाल रहें नर्स अपनी जान को खत्रे में डाल रही है और बैंक में काम कर रहे हैं जिसके वज़े से आप अपने एटी एम और अपने अकाउंट से पैसे निकाल रहे हैं अपने खाने पीने के लिए आप उनकी भी जान को खत्रे में डाल रहे हैं ये कमाल है डॉक्टर आपकी जान बचाने के लिए आए नर्सिस आपकी जान बचाने के लिए आए और आपने उन्पे पत्तर बरसा दिया जो करोना से डिटेक्ट हो रहा है वाह वो हॉस्पिटल से भाग रहा है भाग के जाओगे कहां? किस और भाग रहे हो? जिन्दकी के और भाग रहे हैं या मौत के और भाग रहे हैं अगर ये डॉक्टर तुम्हारे लाज नहीं करते और पुली सडकों पे नहीं होती तो चंद लोगों की वज़े से जिनके दिवाट में ये चल रहा है कि हमें नहीं होगा वो हिंदुस्तान के धेर सारे लोगों को लेकर चल बसेंगे देखो मैं उनकी बास समझता हूँ जिनके पास कुछ खाने को नहीं है बच्चों को खिलाने को नहीं है अब उन्हें मैं सलाम करता हूँ क्योंकि वो भी ये जानते है कि परिवार गुजर जाने से बहतर है कि ये बिना खाए पिए ये वक्त गुजर जाए बहुत अच्छा काम हो रहा है और ऐसा लग़ा है कि वाकिए में हिंदुस्तान एक दूसरे से दिल से जुड़ा है लेकिन चंद जोकरों की वज़े से ये बिमारी फैली जा रही है अगर आपके आक्शन ऐसे नहीं होते तो पुलीस के लिए आक्शन ऐसे नहीं होते अगर आपके आक्शन ऐसे नहीं होते तो हजारों पुलीस वालों को हजारों डॉक्टर्स को नर्सिस को और आवाम को करोना वारिस नहीं होता इतने लोगों काम तमाम नहीं होता और अभी तक हम सब वापस से काम पे लग गए होते हैं चाइना से शुरू हुआ है चाइना में कब का खता हो गया लेकिन इन चंद लोगों की वज़े से पूरा हिंदुस्तान एक लंबे समय के लिए घर पे बैठेगा मान लिया है बड़े तकत वर वाप बड़े भादुर वाप कि इतने भादुर इतने तकत वर वाप कि आप अपने परिवार वानों को कांदा दोगे उनकी अर्थी उठाओगे इतना जिगर है आप तक यूँ आप यमराज और मलकल मौत बनना चाहते हो और क्यूँ अपने परिवार के लोगों पे इनलिल्ला है और राम नाम सकते है पड़ना चाहते हो हर बात के दो पहलू होते हैं इसके भी दोई हैं एक पहलू यह है कि हम सब रहें दूसरा पहलू यह है कि कोई ना रहा है आप रिसाइड करो और सब शुक्रियादा करो पुलीस फोस का डॉक्टर्स का नर्सिस का जो लोग बैंक में काम करते हैं उनका रिस्पेक्ट करो उनको जिनको हुआ है और एतियात रखो कि यह आगे ना फैले और दूआ करो कि वो नौबत ना आए जहाँ पर आपको समझाने के लिए मिलिटरी बुलाई चाहे सन्यवाद